हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ ठीक होंगे। फिर से लेके आ चुका हूँ recruitment फ्रॉम metro Railway की तरफ से। Metro railway corporation Bangalore department की तरफ से recruitment आया है, जहाँ पे फोर्टीन ऑफ दिसंबर 2021 जारी किया गया है। यहाँ पे ऑफिशियल notification क्लियरली बताया है, स्टेशन कंट्रोलर और ट्रेन ऑपरेटर के पोस्ट निकल के आया है, जो कि 50 वैकेंसीज अवेलेबल है। यहाँ पे अगर क्वालिफाई क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पे tenth pass with three years के डिप्लोमा आपके पास होना चाहिए, जिसके बाद ही आप लोग यहाँ पे एप्लीकेशन कर सकते हो। Diploma in electrical engineering, electrical और electronics engineering, telecommunication, electronics and communication engineering, electrical power system, industrial electronic, mechanical engineer, ये सारे जो डिपार्टमेंट है, अगर इसमें से कोई भी एक क्वालिफिकेशन आपके पास है तो आप लोग यहाँ पे एप्लीकेशन कर सकते हो। इसके बाद बात कर लेते हैं एज क्राइटेरिया, जो कि 45 इयर्स तक मैक्सिमम एज क्राइटेरिया यहाँ पे रखा है। इसी के साथ आप लोगों को बता देता हूँ, जो भी कैंडिडेट एप्लीकेशन करना चाहते हैं यहाँ पे आपको ओरिजिनल जो सर्टिफिकेट है आपको वहाँ पे अपडेट करना है। यहाँ पे आप लोग उसके बारे में भी बताऊँगा। तो यहाँ पे अगर देख सकते हो एग्जामिनेशन फ़ीस, तो यहाँ पे कोई भी एग्जामिनेशन फ़ीस आपको नहीं देना पड़ेगा, बिल्कुल फ्री में आप लोग एग्ज़ाम दे सकते हो एंड एप्लीकेशन भी आप लोग यहाँ पे कर सकते हो। तो चलिए आप लोग को उसके बारे में भी बताऊंगा किस तरह से आप लोग यहाँ पे फॉर्म फिलअप कर सकते हो। और फॉर्म फिलअप जो चलने वाले हैं यहाँ पे फोर्टीन ऑफ जनवरी 2021 तक। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ऑफिशियल लिंक मैंने ओपन कर चुका हूँ, जहाँ पे ऑफिशियली एप्लीकेशन शुरू हो चुका है। यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना होगा पहले bmrcl के, तो इसके बाद आपको सिलेक्ट करना होगा यहाँ पे train controller and train operator के पोस्ट। देन आपको यहाँ पे पूरा जानकारी मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं पहले आपका नाम यहाँ पे देना है, उसके बाद आपका father name, mother name, date of birth आपको सिलेक्ट करना होगा, जेंडर सिलेक्ट करना होगा, एड्रेस सिलेक्ट करना होगा, phone number, mobile number, email ID. इसी के साथ साथ अगर आपके पास आधार कार्ड है आधार कार्ड दे सकते हो। सिटीजन आपको येस करना होगा, नॉलेज ऑफ कर्नाटका यहाँ पे आप नो कर सकते हो, अगर आपके पास नो नहीं है तो आप लोग यहाँ पे नो भी कर सकते हो। आपको यहाँ पे रिलीजन सिलेक्ट करना है, देन आपको कास्ट सिलेक्ट करना होगा, उसके बाद आपको नेक्स्ट करना है। इस तरह से आप लोग इस फॉर्म को जो है फिलअप कर सकते हो। दोस्तों जैसे कि देख सकते हो पहले आपको पर्सनल डिटेल्स देना है, उसके बाद qualification detail, experience detail, additional qualification अगर है तो एडिशनल डिटेल्स भी दे सकते हो। देखिए आपको इस फॉर्म को फिलअप करना होगा, देन आपको प्रिंट आउट निकालना होगा इसका एप्लीकेशन, देन आपको वेट करना होगा एग्ज़ाम के डेट के लिए। एग्ज़ाम के डेट अभी तक रिलीज़ नहीं किया है। अगर आप लोग एप्लीकेशन कर रहे हो तो एग्ज़ाम के डेट भी बहुत जल्द आपको मिल जाएगा। तो यही था आज की वीडियो जो कि bmrc की तरफ से आया है।
अगर आप लोग एप्लीकेशन करना चाहते हो जल्दी से एप्लीकेशन कर सकते हो। वीडियो को मैं यहाँ पे ही ख़त्म करने वाला हूँ। अगर आप लोगों को पसंद आया लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूले इस चैनल को। Thank you friend, thank you for watching this video.